नमस्कार स्वागत है आपका दभीहार बुलेटिन में खबर सहरसा के सौरबजार्थ फणा छेत्र के सुहत गाउं की है जहां पुरानी रंजिस में एक सत्तर वर्ष ये बुजुर्ग महिला की गोली मारकर हत्या कर दी गई गटना के संबन्द में बताया जा रहा है कि पुरानी रंजिस में गाउं के ही हतियार बंद बदमासों ने हत्या की गटना को अंजाम दिया है मृतिक गुजुर्ग महिला का नाम सीता देवी है जो सुहत वार्ड नंबर बारह की रहने वाली थी मृतिका के परिजनों ने गाउं के ही कुछ लोगों पर हत्या का आरोप लगाया बताया जा रहा है कि इन लोगों के बीच पुरू से ही विवाद जल रहा था फिलाल पुलिस सब को कभजे मेले कर पोस्ट मार्टम के लिए सदर अस्पताल भेज कर इस पूरे मामले की छान भी में जुट कई पुरानी रंजीस है जो 2020 में घटना घटी थी जो दो पक्षों के जिस लिवाद हुआ था इसमें की सो पार्टी के कदब से एक का मडर हो चुका था इसमें वह 21 को मुदालेक रहा था वही घटना है उसी के बदला की चकर में वह परमानल कुमार के पुत्र गोतं कुमार को म मारने के लिए यह ले भाट दिनों से इंचार करना था वो तो फिद्धा सब्सक्राइब जो की नहीं था गौने वह कल आने ही बला था जारी लिए होने की तार्ब फलना ही पहुंच सका और कलना ही पोसका उन्हें लगा कि आठ का है गोतम ऑने गया और वे दरान उपने वालें से अनोज कुमार साथ, अमित कुमार साथ, अबन साह, प्रमूद साह और अभियाथ जप्तित है इसके पीछे क्या कारण हो चाहिए? किस चीज का पुरानी रंजीजेश है जमीनी विवाद था कहा का अविक्ति रहने वाली यह सूहर पंचायक वार्ड नमर बार इसके पती का नाम क्या है अब में तक को लगते हैं हम पोता लगने रिश्पेन